यह जो स्कीन पर आपको देख रहा है और्थ के नाम से अपलीकेशन इस अपलीकेशन से आप लोग कोई भी प्लोट इजली मेजर कर सकते हो सिधा कोई भी प्लोट आप कहीं का भी हो आप डारेक्ट उस लोकेशन पर जाके गूगल और्थ अन करके आप लोग वहाँ का लोकेशन नाप सकते हैं या कि घर बैठे भी आप लोग कहीं का भी प्लोट इसली मेज़र कर सकते हो इसके लिए आपको यह पहले गूगल अंदर क्लिक करेंगे यह देखिए एक पुलोट कहुला हुआ है इस पुलोट को हम लोग इसलिए मेजर कर सकते हैं यहां प्रे में यहां प्लिक करेंगे यह जो आइकन दिख रहा है आपको इसको crosshair कहा जाता है इससे हम लोग easily measure कर सकते हैं देखें यहाँ पे इसको मैं लेके जाऊँगा यहाँ पे starting में plot का जो आपको clear दिख रहा होगा यहाँ पे नीचे 8 point का option है वहाँ पे click करेंगे 8 point मैंने click कर दिया अब direct जहाँ तक plot है आपको वहाँ तक लेके जाना है देखें यहाँ तक इसका length जो है 600 honest feet है ठीक है यहाँ पे भी एक अब इसका area लेने के लिए यहाँ पे भी एक a point 8 कर देंगे ठीक है फिर इदर जाएंगे feed 8 point इसका पूरा चारों boundary का हम लोग point 8 करते जाएंगे यहाँ पे ले जाकर यह देखें नीचे यह close save का option आ रहा है इस पे close कर देंगे तो देखिए आपका area आ चुका है यह नीचे आपको area देखा रहा है square feet में इसको आप लोग change कर सकते हैं इसको किलोमीटर या square yards score miles आप लोग किसी भी unit में इसली आप लोग major कर सकते हैं यह हुआ आप कहीं बैट है कहीं का भी आप लोग major कर सकते हैं इसको मैं रिशिट कर देता हूं देखिए आपको कोई का भी मेजर करने कोई भी प्लोट जैसे यह मैंने देली के खुला हुआ था कोई भी अपना जैसे कि आप जहां पे भी है यह नीचे जो आइकन दीख रहा है यह इस आइकन पर क्लिक करके आप लोग क्लिक करेंगे तो आप जहां ोट को देखाएगा वहाँसे आप लोग इसी तरीका से जैसे मैंने बताया मेंजर कर सकते हो आपको कोई भी प्लोट मेंजर करने में कोई दिकत ने जोगा इसी इस इसी अप्लीकेशन से यह हम में आम है गूगल और्थ